अगर आप अपने लिए एक air purifier लेने जा रहे हैं और समझ नहीं आ रहा कि कौन सा प्यूरीफायर लें जो आपके लिए बेस्ट रहेगा, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं आज इस वीडियो में top five best air purifier का रिव्यू देने वाला हूं। साथ ही साथ air purifier लेने से पहले आपको किन किन बातों पर ध्यान देना चाहिए ये भी मैं बताने वाला हूँ, ताकि आप अपने नीड के अकॉर्डिंग अपने लिए air purifier परचेस कर सकें। क्योंकि अगर आप बिना सोचे समझे air purifier लेंगे तो शायद आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। अगर आप एक स्मार्ट कस्टमर है जो प्रोडक्ट अच्छे से सोच समझ कर लेते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए। मेरी गारंटी है कि आप आज एक best air purifier लेने वाले हैं। इस वीडियो में बताए गए सभी air purifier बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट रिजल्ट देने वाले हैं, तो आप इनमें से किसी भी air purifier को ले सकते हैं, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, मेरी गारंटी है। इन सभी के बेस्ट ऑफर प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि air purifier लेने से पहले आपको किन किन जरूरी बातों पर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले आपको अपने एरिया के AQI level को चेक करना जरूरी है। AQI यानी आपके एरिया की एयर क्वालिटी कैसी है, यानी आपके एरिया में एयर पॉल्यूशन कितना है। इसे चेक करना काफ़ी ईजी है। आपको गूगल पर AQI space अपने सिटी का नाम डालना है और आपको आपके स्क्रीन पर आपके सिटी के AQI level show करेगा। अगर आपके एरिया की AQI level 50 या इससे कम है तो ये एयर क्वालिटी काफ़ी अच्छी मानी जाती है, तो आपको एयर प्यूरिफिकेशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी। और अगर 60 से 150 के बीच AQI level है तो उस सिटी के एयर को पॉल्यूटेड माना जाता है। इस कंडीशन में आपको एक अच्छा सा एयर प्यूरिफिकेशन लेने की ज़रूरत है, जिसमें H13, H14 HEPA filter लगा होना चाहिए। मार्केट में H12 वाला फिल्टर भी मिल जाता है, बट आजकल के टाइम में ये फिल्टर उतना ज़्यादा वर्क नहीं करता है, इसलिए आपको H13 या H14 filter वाला ही air purifier लेना चाहिए। नेक्स्ट आता है CADR। Air purifier लेने से पहले ये भी चेक करना जरूरी है कि उसमें CADR कितना है। CADR यानी Clean AIR डिलीवरी रेट। इसका मतलब ये होता है कि एक घंटे में air purifier कितने एयर कैपेसिटी को क्लीन कर सकता है। इसलिए आपको 200 से 400 क्यूबिक मीटर पर आवर वाले air purifier को ही लेना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आता है नॉइज़ लेवल। Air purifier लेने से पहले उसका नॉइज़ लेवल भी ज़रूर चेक करना चाहिए। नॉइज़ लेवल 30 से 60 डेसिबल का होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगा तो आप इसके नॉइज़ से डिस्टर्ब हो सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है वारंटी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी वाले air purifier को ही लेना चाहिए ताकि आप इसे लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर सकें। सो नेक्स्ट पॉइंट आता है ब्रांड। आपको air purifier जेन्युइन ब्रांड वाले ही लेना चाहिए। ब्रांडेड air purifier की बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी होती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है रूम साइज। ये आपके AQI level पर डिपेंड करता है, बट इस वीडियो में मैं जितने भी air purifier सजेस्ट करने वाला हूँ वो सभी 300 से 350 स्क्वायर फीट के रूम के जल्दी से क्लीन कर सकता है। सो अब बात आती है कि आपको इसे यूज़ कैसे करना है। अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो आपको प्रॉपर वेंटिलेशन करना ज़रूरी है। इसे यूज़ करने से पहले आपको अपने रूम की खिड़की दरवाजे को पूरी तरह से बंद कर देना है। उसके बाद air purifier को ऑन कर देना है। कुछ समय में ही आपके रूम की एयर पूरी तरह से क्लीन हो जाएगी। और हाँ, आप इसे कंटिन्यू यूज़ करते हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा। ये आपके रूम की एयर क्वालिटी को मेंटेन रखेगा। शुरू शुरू में थोड़ा आवाज़ करेगा, बट धीरे धीरे ये आवाज़ भी बंद हो जाएगा। सो इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैं आज इस वीडियो में top five best air purifier का रिव्यू देने वाला हूँ।
आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी तरह के वीडियोस आप तक रेगुलर पहुंचती रहे। सो हमारे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है एम आई का smart air purifier four lite. ये बहुत ही शानदार air purifier है जिसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। इसमें 462 स्क्वायर फीट का कवरेज एरिया मिल जाता है। साथ ही ये C A D R three sixty cubic metre per hour के साथ आता है। इस प्यूरीफायर में built in AQI monitor and app support मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप अपने रूम के AQI level को इसके मॉनिटर पर चेक कर सकते हैं और अपने मोबाइल फ़ोन पर भी देख सकते हैं। इसके लिए आपको इसके ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करना होगा। इसके अलावा इसमें हेपा एच थर्टीन फिल्टर भी देखने को मिल जाता है। Xiaomi के इस air purifier में 360 डिग्री एयर फिल्ट्रेशन मिल जाता है। इसमें triple layers filtration, primary filter, true HEPA filter, activated carbon filter भी देखने को मिल जाता है। ये air purifier Google Assistant and Amazon Alexa को सपोर्ट करता है। 33.4 डेसिबल का लो नॉइज मिल जाता है। इसके डायमेंशन की बात करें तो इसकी हाइट 53.3 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर विड्थ है और वेट की बात करें तो 4.8 केजी का है। ये air purifier रोज से सर्टिफाइड है, यानी इसे रोज ने इसकी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस को चेक किया है, जिसमें ये पास है। इस पर वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। वहीं बात करें इसके प्राइस की तो ये भी अमेजोन पर अप्रॉक्स टेन थाउजेंड से इलेवन थाउजेंड के अराउंड में मिल जाएगा। आप चेकआउट कर सकते हैं। बात करें इसके प्रोज की तो इसमें वाईफाई फीचर मिल जाता है, लो नॉइज लेवल मिल जाता है, इसकी प्यूरिफिकेशन काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, इसका आफ्टर सेल सर्विस काफ़ी अच्छा है। कॉन्स की बात करें तो ये थोड़ा सा स्लो एयर प्योरीफाई करता है, बट एयर को अच्छे से प्योरीफाई करके देता है। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो उसका बेस्ट ऑफर प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सो हमारे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है Philips A C one seven double one smart air purifier. Philips का ये air purifier लुक्स में काफ़ी अच्छा दिखता है। बात करें इसके कवरेज एरिया की तो ये purifier 350 स्क्वायर फीट के एरिया को कवर करती है, बट ये 300 स्क्वायर फीट के एरिया को आसानी से बहुत जल्दी क्लीन कर सकती है। साथ ही ये 300 क्यूबिक मीटर पर आवर की सी ए डी आर के साथ आता है। ये आपके रूम की एयर को 45 से 50 AQI level तक ला सकती है। इसके फिल्टर की बात करें तो इसमें HEPA H thirteen plus carbon filter देखने को मिल जाता है। इसके टॉप पर कलर इंडिकेटर मिल जाता है जिसमें आपके रूम के AQI level को इंडिकेट करता है। ब्लू कलर गुड एयर को इंडिकेट करता है, पिंक फेयर को और रेड पुअर एयर क्वालिटी को इंडिकेट करता है। ये purifier भी रोज सर्टिफाइड है। साथ ही इसमें 15 डेसिबल का नॉइज लेवल मिल जाता है, जिससे आपको पता भी नहीं चलेगा कि air purifier ऑन है या ऑफ है। इसके डायमेंशन की बात करें तो 27.3 centimetre height, 48.6 centimetre width and 3.7 KG का वेट है। इस पर टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है। वहीं बात करें इसके प्राइस की तो ये भी अमेजोन पर अप्रॉक्स 12,000 से 13,000 के अराउंड में मिल जाएगा। इसके प्रोज की बात करें तो इसमें भी लो नॉइज लेवल मिल जाता है। इसकी एयर प्रोफाइल काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाती है। इसका आफ्टर सेल सर्विस भी बहुत अच्छा है। कॉन्स की बात करें तो मुझे इसमें कोई मेजर कॉन देखने को नहीं मिला है। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो इसका सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सो हमारे लिस्ट में नंबर थ्री पर आता है Sharp room air purifier F P F four zero E W.
शार्प का ये air purifier काफ़ी शानदार है, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसमें 320 स्क्वायर फीट की कवरेज एरिया देखने को मिल जाती है, साथ ही 240 क्यूबिक मीटर पर आवर की CADR मिल जाता है। ये air purifier 25 से 30 मिनट के अंदर ही आपके रूम के AQI लेवल को 45 से 50 तक ला सकती है, जिससे आप क्लीन हवा में सांस ले पाते हैं। फिल्ट्रेशन की बात करें तो इसमें हेपा H14 plus carbon मिल जाता है। इसके टॉप पर कंट्रोल पैनल मिल जाता है, जिसमें हेज बटन मिल जाता है, जिसकी हेल्प से ये आपके रूम के डस्ट एंड ऑर्डर को सेंस करता है। इसके लिए फ्रंट पर एलईडी इंडिकेटर भी दिया हुआ है। रेड, हाई, येलो, मीडियम और ग्रीन नॉर्मल को इंडिकेट करता है। साथ ही मोड बटन भी मिल जाता है, जिसमें थ्री मोड्स दिया गया है, हाई, मीडियम एंड लो। ये 49 डेसिबल के नॉइज लेवल के साथ आता है। इसके डायमेंशन की बात करें तो 50 सेंटीमीटर हाइट, 20 सेंटीमीटर विड्थ और इसका वेट 5.9 केजी है। ब्रांड इस पर टू इयर्स की वारंटी देती है। वहीं बात करें इसके प्राइस की तो ये भी अमेजॉन पर अप्रॉक्स टेन थाउजेंड के अराउंड मिल रही है। इसके प्रोस की बात करें तो गुड एयर प्यूरिफाई मिल जाती है, गुड आफ्टर सेल सर्विस मिल जाती है। कॉन्स की बात करें, वाईफाई का फीचर नहीं मिलता है। ये कोई मेजर कॉन नहीं है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। इसका सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। So top five best air purifier की इस लिस्ट में नंबर टू पर आता है Coway air mega 150 pro air purifier. अगर आप एक best air purifier लेना चाहते हैं जो आपके रूम को परफेक्टली प्योरीफाई भी करे और ज़्यादा कॉस्टली भी ना हो तो आप कोवे के इस air purifier के साथ जा सकते हैं। ये इस लिस्ट में सबसे अच्छा air purifier है। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी शानदार देखने को मिल जाती है। इसमें 355 स्क्वायर फीट का कवरेज एरिया मिल जाता है, साथ ही 303 क्यूबिक मीटर पर आवर की CADR मिल जाती है। इसमें थ्री लेयर्स फिल्ट्रेशन मिल जाती है, जिसमें जिसमें प्री फिल्टर मिल जाता है, जिसे आप घर पर इजीली वॉश कर सकते हैं। दूसरा हेपा एस थर्टीन फिल्टर और तीसरा इसमें कार्बन फिल्टर भी मिल जाता है। ये प्यूरीफायर आपके रूम के AQI लेवल को आधे घंटे में ही 50 बिलो तक ले जाती है, यानी आप इसे ऑन करने के आधे घंटे के बाद ही साफ और बैक्टीरिया फ्री हवा में सांस ले सकते हैं। इसमें filter cleaning and replacement indicator भी देखने को मिल जाती है। इसमें नॉइज लेवल भी कम देखने को मिल जाता है, 22 से 49 डेसिबल का। डायमेंशन की बात करूँ तो 47 सेंटीमीटर की हाइट, 34 सेंटीमीटर की विड्थ और 7 केजी का इसका वेट मिल जाता है। इस पर आपको 7 इयर्स की लॉन्ग वारंटी मिल जाती है, which is very very good. वहीं बात करें इसके प्राइस की तो यह भी अमेजॉन पर अप्रॉक्स थर्टीन थाउजेंड के अराउंड में मिल जाता है। बात करें प्रोज की तो इसमें आपको एक्सीलेंट एयर प्यूरिफिकेशन मिल जाती है, गुड क्वालिटी ऑफ फिल्टर मिल जाती है, ये काफ़ी रिजनेबल प्राइस में मिल जाती है, साथ ही इसमें लो नॉइज मिल जाता है। कॉन्स की बात करें तो इसमें आपको वाईफाई फीचर नहीं मिलता है। ये कोई मेजर कॉन नहीं है क्योंकि वाईफाई से हमें क्या करना है, हमें तो एयर प्यूरिफिकेशन से मतलब है जो ये air purifier हमें करके देती है। आप इसे बिना किसी परेशानी के परचेस कर सकते हैं। इसका बेस्ट ऑफर प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। So finally top five best air purifier के इस लिस्ट में नंबर वन की पोजीशन पर आता है Dyson T909 air purifier. अगर आप एक best air purifier लेना चाहते हैं और अगर आपके लिए कॉस्ट मैटर नहीं करता है तो आप डाइसन के इस प्योरीफायर के साथ जा सकते हैं।
ये air purifier स्टाइलिश डिज़ाइन में आता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी शानदार है। ऑब्वियसली ये कॉस्टली प्रोडक्ट है तो इतना तो हम एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। इसमें 600 स्क्वायर फीट का कवरेज एरिया मिल जाता है जो काफ़ी ज़्यादा है। साथ ही ये 390 लीटर पर सेकंड के सीडीआर के साथ आता है। ये आपके लार्ज रूम को 30 मिनट्स में ही 40 टू 45 के AQI लेवल तक ले आती है which is very very good. इसमें vacuum sealed HEPA H thirteen filter मिल जाता है और एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर भी मिल जाता है जो dust, pollen, mould spores, bacteria, pet dander, VOCs and other harmful gases and odours को पूरी तरह से क्लीन करती है। ये air purifier आपको क्लीन एनवायरनमेंट प्रोवाइड करती है जिसमें आप बिना किसी परेशानी के सांस ले सकते हैं। साथ ही ये गर्म हवा भी प्रोवाइड करती है जो ठंड के मौसम में हीटिंग का भी काम करेगी, विच इज़ गुड. ये air purifier 350 degree oscillation and air multiplier की टेक्नोलॉजी के साथ आती है। इस प्यूरीफायर को आप ऐप से भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसके ब्रांड के ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना होगा। इसके अलावा इसमें रिमोट कंट्रोल भी दिया गया है। साथ ही इसमें वाईफाई का सपोर्ट मिल जाता है। इसके फ्रंट पर डिस्प्ले दिया गया है जिसमें four different pollutants PM 2.5, PM 10, VOCs, NO2 level को रियल टाइम में शो करता है। ये air purifier Alexa and Google Assistant को सपोर्ट करता है। इसके नॉइज़ लेवल की बात करें तो ये 0.02 डेसिबल के साथ आती है। ये बहुत ही कम नॉइज़ करता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि air purifier ऑन है या नहीं। ये air purifier 41.3 inch height, 8.9 inch width और 3.3 केजी के वेट के साथ आती है। इस पर टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है। वहीं बात करें इसके प्राइस की तो यह भी अमेजोन पर अप्रॉक्स फिफ्टी थाउजेंड की कॉस्ट कर रही है। ये थोड़ा कॉस्टली है बट एक्सीलेंट रिजल्ट देती है, आपके पूरे रूम को ईजिली और फास्ट क्लीन करती है। इसके प्रोज की बात करें तो इसमें आपको एक्सीलेंट एयर प्यूरिफाइंग देखने को मिल जाती है, लो नॉइज़ करता है, गुड आफ्टर सेल सर्विस मिल जाती है। वहीं बात करें इसके कॉन्स की तो ये काफ़ी एक्सपेंसिव है। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो इसका बेस्ट ऑफर प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं रिकमेंड करूँ तो अगर आपका बजट अंडर फिफ्टीन थाउजेंड है तो आपके लिए सबसे बेस्ट कोवे का air purifier रहेगा। और अगर आप फिफ्टी थाउजेंड के बजट में एक air purifier लेना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट डाइसन का ये air purifier होने वाला है। सो डिसाइड आपको करना है आपको कौन सा air purifier चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके एक best air purifier लेने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.